रमज़ान के पाक दिनों में रोज़ा खोलने के लिए खजूर का सेवन किया जाता है, लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि खजूर का सेवन इतना ज़रूरी क्यों होता है? अगर नहीं तो आज हम आपको खजूर करने से होने वाले फ़ायदों के बारे में बताएंगे। वीडियो में आखिर तक बने रहें। नंबर एक, खजूर पोषक तत्वों से भरपूर होता है। दोस्तों, खजूर के अंदर ढेरों पोषक तत्व पाए जाते हैं। खजूर में calorie, iron, vitamins, carbs, fibre, protein, potassium, magnesium और कॉपर की अच्छी मात्रा पाई जाती है। इसीलिए खजूर शरीर के लिए कई तरह से फ़ायदेमंद साबित होते हैं। नंबर दो, खजूर एनर्जी बूस्टर का काम करती है। खजूर में पाए जाने वाले पोषक तत्व इंसान के शरीर में नई ऊर्जा पैदा करते हैं। ऐसे में रोज़े से होने वाली कमजोरी, थकान और सिर दर्द से खुद को आप बचा सकते हैं। नंबर तीन, खजूर इम्यूनिटी को मजबूत करता है। दोस्तों, खजूर में प्रोटीन, आयरन और कई तरह के विटामिन्स होते हैं। इससे इम्यूनिटी को मजबूत किया जा सकता है और आप खुद को कई मौसमी समस्याओं से भी बचा सकते हैं। नंबर चार, खजूर डाइजेशन को बेहतर बनाता है। खजूर का सेवन करने से पाचन तंत्र से जुड़ी समस्याओं से भी बचा जा सकता है। इसमें पाए जाने वाले फाइबर की मात्रा पेट से जुड़ी समस्याओं को दूर रख सकती है। नंबर पाँच, खजूर दिमाग के लिए फ़ायदेमंद होता है। दोस्तों, ब्रेन हेल्थ के लिए भी खजूर फ़ायदेमंद होता है। इसमें मौजूद विटामिन बी और कोलिन मेमोरी को तेज़ बनाने का काम करते हैं। नंबर छः, खजूर ब्लड शुगर कंट्रोल करता है। क्योंकि खजूर का ग्लाइसेमिक इंडेक्स कम होता है, यही वजह है कि इसका सेवन करने से ब्लड शुगर लेवल नहीं बढ़ता है। यह डायबिटीज़ के मरीजों के लिए अच्छा होता है। नंबर सात, खजूर ब्लड प्रेशर को बैलेंस में रखता है। क्योंकि खजूर में पोटेशियम और मैग्नीशियम की अच्छी मात्रा होती है, इससे ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने में मदद मिलती है। तो दोस्तों, इसीलिए रमज़ान में खजूर का बहुत महत्व होता है। सेहत से जुड़ी ऐसी ही तमाम जानकारियों के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।